हेलो एवरीवन, मैं हूं अनुराग और आप मेरे साथ देख रहे हैं लर्निंग लैब चैनल। तो जो आज का हमारे पास शॉट होने वाला है कुछ इस तरीके का हमारे पास शॉट है, जैसा कि आपको नजर आ रहा होगा। तो यहाँ पे लेफ्ट साइड में आप रॉ फुटेज देख पा रहे हैं, राइट साइड में हमने यहाँ पे पूरी तरीके से जो फाइनल कंपोजिट है मूवी का जो शॉट है यहाँ पे मैं वो आपको वो दिखा रहा हूँ। तो ऐसा एक आउटपुट आपको यहाँ पे नजर आ रहा होगा। एक चीज़ का और ध्यान दें, जो हमारा पेंट टास्क है वो क्या होने वाला है। जो हमारा आज का पेंट टास्क है, एक बार हम इसको कर देते हैं स्टॉप। पेंट टास्क हमारा क्या होने वाला है, जो ये वायर्स हैं इन वायर्स को हमें यहाँ से रिमूव करना है, जो हमारा आज का टास्क है। जाहिर सी बात है हम ये चीज़ सिलुएट में परफॉर्म करेंगे और जो प्लेट होगी वो न्यूक में लेकर आके ट्रैक करने वाले हैं। तो ये हमारा आज का टास्क होने वाला है। उसके साथ में एक चीज़ और यहाँ पे बता दूं, जैसा कि आज के वीडियो के टाइटल में भी आपने पढ़ा होगा, जो हम करने वाले हम एक्सटेंडेड प्लेन क्लीन प्लेट कैसे क्रिएट करनी है वो सिलआउट के अंदर देखने वाले हैं। तो स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें हम क्लियर करेंगे। मैं ज़्यादा इंट्रो में टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, कैसे करना है क्या करना है, स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें दिखाता हूँ कैसे आप कर सकते हैं। उसके साथ में प्रैक्टिस के लिए आपको मैं ये फुटेज दे दूँगा जहाँ से आप प्रैक्टिस भी कर पाएंगे इसको पूरी तरीके से। तो चलिए क्या करते हैं, अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं, चलते हैं सिलआउट में और स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें मैं आपको दिखाता हूँ। ओके, तो अभी मैं सिलुएट के अंदर आ चुका हूँ, जैसा कि आपने चला ये मेरा कुछ इस तरीके का इंटरफेस है। यहाँ पे मैंने फुटेज इंपोर्ट कर ली। अभी मुझे क्या करना है, डायरेक्टली अपनी फुटेज को लेके यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करना है। इसके बाद मुझे सेशन क्रिएट करना है। तो सेशन का आप कुछ भी यहाँ पे नाम दे सकते हैं। हम यहाँ पे पेंट करके मैंने सेशन का नाम दे देता हूँ। हाँ, और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमने पेंट सिलेक्ट करा हुआ है, देन ओके प्रेस करता हूँ। जैसे ही ओके प्रेस करता हमारी फुटेज कुछ इस तरीके की यहाँ ओपन होके आ जाती है। थोड़ा अपने लेआउट को सुटेबल करने के लिए जो पेंट इसे है मैं लगभग यहाँ पे कर लेता हूँ। देखिए तो ऐसा कुछ अभी नजर आ रहा होगा। ये मेरा नोट ट्री हो गया यहाँ पे, ऐसा कुछ। ओके, तो अभी हमें क्या करना है, चलिए प्ले कर लेंगे। मैं हमेशा की तरह आपको बोलता हूँ, जब भी आप किसी शॉट को स्टार्ट करते हैं थोड़ा सा टाइम दें शॉट की प्लानिंग के लिए कि आपको क्या करना है, कैसे करना है। 10 से 15-20 मिनट भी आप देख सकते हैं, क्योंकि जो प्लान करेंगे उसके अकॉर्डिंग भी अकॉर्डिंग ही हम अपने शॉट को परफॉर्म करेंगे। ऐसे कैसे हमें पेंट करना है वो सारी चीज़ें। तो यहाँ पे चलिए एक बार रीड करने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे मुझे इन वायर्स को यहाँ से रिमूव करना है। तो आज हम सिर्फ बीजी से रिमूव करना देख रहे हैं। कैरेक्टर का लास्ट वीडियो मैंने बताया था कैरेक्टर से कैसे रिमूव करते हैं, वो वीडियो आप जाके देख सकते हैं। तो आज हम जो डिस्कस कर रहे हैं वो बीजी के ऊपर से है। तो जाहिर सी बात है, जिस फ्रेम में मैक्सिमम रेफरेंस होगा हम उस फ्रेम को यूज करेंगे क्लीन प्लेट के लिए। तो यहाँ पे देखिए मैक्सिमम रेफरेंस कौन से फ्रेम पे है, ऑलमोस्ट जो रेफरेंस मैक्सिमम दिख रहा है लास्ट फ्रेम पे मैक्सिमम रेफरेंस दिख रहा है। बट एक चीज़ और देख पाएंगे, यहाँ पे हमें मोशन ब्लर भी मिल रहा है। तो हमें आज क्या क्रिएट करना है, एक्सटेंडेड प्लेट क्रिएट करनी है, क्योंकि ये पूरी अगर देखेंगे पूरी फ्रेम टू फ्रेम इंफॉर्मेशन, कहीं हम इंफॉर्मेशन डाल नहीं सकते। मान लीजिए मुझे यहाँ पे इंफॉर्मेशन इसके ऊपर ऐड करनी है, जाहिर सी बात है इस प्लेट को मुझे एक्सटेंड करना पड़ेगा। एक्सटेंड कैसे करेंगे वो देख लेंगे।
एक्सटेंड करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, सेशन में जाना है। यहाँ पे आपको मिल जाएगा सेशन सेटिंग। अब देखिए मुझे यहाँ पे हाइट और विड्थ का जो ऑप्शन देखिए यहाँ पे ऐसा आपको नजर आ रहा होगा। तो जाहिर सी बात है मुझे लेफ्ट और राइट में कुछ भी इंक्रीज नहीं करना, मुझे टॉप में इंक्रीज करना है। तो देखिए यहाँ पे जो वैल्यू मिल रही 578 की वैल्यू मिल रही, तो मैं इस वैल्यू को लगभग 1500 के अराउंड कर देता हूँ, काफ़ी सारा स्पेस हमें मिल जाएगा। ओके प्रेस करते हैं। देखिए जैसे ही मैंने क्लिक किया यहाँ पे देखिए मुझे पूरी तरीके से ब्लैंक एरिया मिल गया है जिसमें मैं वर्क कर सकता हूँ। मेरी मतलब जो फुटेज थी यहाँ पे भी आ गई है, लेकिन ये अभी पूरी तरीके से सही नहीं है। अगर आप पेंट करना चाहेंगे यहाँ पेंट नहीं कर पाएंगे। ओके, तो इसको कैसे क्रिएट करना है वो सारी चीज़ें देखते हैं। तो वापस से आते हैं यहाँ पे देखिए अपने नोड मिलता है, नोड के अंदर आ जाइए, ट्रांसफॉर्म के अंदर आपको आना है। यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है डीओडी का, डीओडी नोड आप ले लें और इसको यहाँ से कनेक्ट कर लें। देखिए डीओडी नोड लेने के बाद जैसे ही हमने कनेक्ट किया, ये देखिए स्क्वायर शेप में ऐसा कुछ आपको नजर आ रहा होगा। ओके, तो अभी क्या करना है, सिंपली यहाँ पे वैल्यू दी गई है, आप इन वैल्यू को भी इंक्रीज एंड डिक्रीज करके चेक कर सकते हैं। अदरवाइज अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग इनको खींच सकते हैं ऊपर के साइड में जितना आपको रिक्वायरमेंट है। ओके, तो ये देखिए अभी हमने प्लेट को एक्सटेंड कर लिया लगभग इस अमाउंट में। वापस से आ जाते हैं, जो एक्सटेंशन का काम था वो कंप्लीट हो गया। अभी हमें पेंट वर्क स्टार्ट करना है। वापस से अपने पेंट मोड में आते हैं। देखिए मैं अपने पेंट मोड में यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। हाँ, अभी क्लिक करने के बाद क्या करना है, देखिए यहाँ पे आ गए हम। हमें यहाँ पे पेंट स्टार्ट करना है। पेंट कैसे करना है, हम क्लोन टूल का यूज करेंगे पेंट करने के लिए। अभी हमें यहाँ पे रेफरेंस डालना है, तो कौन सा फ्रेम हमारे लिए बेस्ट रहेगा वो देखते हैं। देखिए ये थोड़ा शार्प फ्रेम है, फर्स्ट वाला जो फ्रेम है वो पूरी तरीके से मोशन ब्लर में आ गया है। तो हमें ट्राई क्या करना है कि हमें मिनिमम यूज करना पड़े जहाँ पे जितना मैक्सिमम रेफरेंस हम ले सकते हैं। तो ड्रॉप डाउन करते हुए आते हैं। अराउंड जो ये वाला फ्रेम है ये मेरा अच्छा फ्रेम है जहाँ से मैं रेफरेंस ले सकता हूँ, अराउंड 15 नंबर का फ्रेम। तो आपको क्या करना है, फोरग्राउंड में आउटपुट कर देना। ऑलवेज एक चीज़ रिमेंबर करें, आप कुछ भी काम कर रहे हो अल्फा ऑन कर लें, काफ़ी आपके लिए आसान हो जाने वाला है काम। ओके, हमने ये कर लिया है, फ्रेम नंबर 15 डाल दिया है। अभी आप कैप्स लॉक ऑन ऑफ करके भी देख सकते हैं। सो सॉरी, हम आ जाते हैं अपने फ्रेम में और यहाँ पे हमें पुट करना है 15। ओके, ये कैप्स लॉक को ऑन ऑफ करके देखें, आपको फुटेज मैच करवाने के लिए होगा। तो इसके लिए हम ये वाला टूल भी यूज कर सकते हैं अपना। ओके, उसके साथ में ये भी यूज कर सकते हैं कंट्रोल के साथ। आप देखिए कंट्रोल प्रेस करके इसको कर सकते हैं। मैच करवाना काफ़ी आसान हो जाता है, एरो की इसका यूज कर लीजिए। अब मैं आता हूँ वापस से कैप्स लॉक में। देखिए अभी आते हैं, देखिए मेरी फुटेज ऑलमोस्ट मैच होके आ गई है। थोड़ा जूम आउट कर लेते हैं।
अभी एक चीज़ आप देख पा रहे हैं, ये वाला हमारा है, ये थोड़ा सा स्केल है। स्केल कैसे करेंगे, सिंपली यहाँ पे आना है आपको, स्केल का ऑप्शन मिलता है, स्केल को इंक्रीज कर दें आप। देखिए इंक्रीज करते ही ऐसा हो गया है। तो ऑलमोस्ट ये मेरा पार्ट जो है मैच होके आ गया है। आप एक बार क्रॉस चेक कर लें। और मुझे लगता है थोड़ा स्केल करने की और ज़रूरत है, तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, 101 तो हमने किया है, मैं यहाँ पे 0.3 की वैल्यू और ऐड करूँगा, थोड़ा सा और हमारा स्केल हो गया है। तो देखिए स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें हम देख रहे हैं। मैंने ये फोर्थ क्लास कर रहा हूँ तो थोड़ा सा स्केल के ऊपर ध्यान दे रहा हूँ, उसके पीछे की जो क्लासेस थी मैंने और बेसिक से करी हुई थी। तो ऐसा नहीं है कि मैं इस सिलाउट की जो सीरीज़ फॉलो कर रहा हूँ इसमें आपको कुछ बताने वाला हूँ, सारी चीज़ें मैं दिखाऊंगा आपको, स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें करनी है। हो सकता है कुछ काम इसमें कर रहा हूँ आपको टफ लग रहा हो, आप फर्स्ट टाइम मेरा डायरेक्ट ये ट्यूटोरियल देख रहे हैं तो, क्योंकि ऑलरेडी ये सारी चीज़ें मैंने अपने पुराने ट्यूटोरियल्स में बता रखी है। तो अभी मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे पेंट कर लेता हूँ, मैच कर लिया है। अभी हम यहाँ पे पेंट वर्क परफॉर्म कर देंगे, ऐसा कुछ। अभी वायर्स का टेंशन ना ले, वायर्स को हम वापस से रिमूव करने वाले हैं। ओके, तो देखिए यहाँ पे जो पार्ट था मैंने इतना सा यहाँ पेंट कर लिया। अभी देखिए मैंने रेफरेंस लिया था 15 नंबर से, 1 और 2 प्रेस करते हैं तो ये पार्ट तो हमने क्लीन कर लिया है। अभी वापस से हम चलेंगे कौन से फ्रेम से रेफरेंस ले सकते हैं। अभी देखिए, तो अभी देखिए जो मैक्सिमम एजेस को हमें लेके आना है, तो एजेस कौन से फ्रेम में मिल रही है, यहाँ पे फ्रेम नंबर 6 में मुझे एजेस मिल रही है, तो मैं फ्रेम नंबर 6 से अभी रेफरेंस लेने वाला हूँ। तो जाहिर सी बात है यहाँ वैल्यू मैं पुट करने वाला हूँ 6 की। ओके, अभी फिर वापस से हम अपने कैप्स लॉक से मैच कर सकते हैं, या सिंपली मैं तो कहूँगा यहाँ से लें, वर्टिकली लें, बहुत आसान हो जाता है आपको मैच करने के लिए। कंपेयर मोड बोलते हैं इसको, आप कंपेयर कर सकते हैं। देखिए <clears throat> ये तो पर्टिकुलर हमने एक बेसिक सा मैच कर दिया, वापस से ऑफ करें। अभी कैप ये इसको ऑन ऑफ करके देख सकते हैं या कैप्स लॉक के साथ कर सकते हैं। तो इस फुटेज को वापस से हमें मैच करना है, तो कैसे कर सकते हैं, देखिए पहले तो आप इसकी पोजीशन को मैच कर लें। देखिए पोजीशन को तो देखिए पोजीशन मैच हो गई। अभी हमें क्या करना है, इसकी स्केलिंग को मैच कर लेना है। ये वाला स्केलिंग हमें मैच करना पड़ेगा। तो यहाँ पे जाहिर सी बात है कहाँ गया हमारा स्केल, ये और वैल्यू को मैं इंक्रीज कर लेता हूँ। ऑलमोस्ट जो स्केलिंग था हमारा, और थोड़ा सा हमें वैल्यू को इंक्रीज करना पड़ेगा आई थिंक। तो मैं क्या करता हूँ, अभी ये पॉइंट जो 3 की वैल्यू थी इसे 5 कर देता हूँ।
देखिए अभी ऑलमोस्ट हमारा जो वर्क है यहाँ पे पूरी तरीके से मैच हो गया। वापस से हम क्या करते हैं, इसको एक्सटेंड कर लेते हैं। ये फुटेज आप लेके थोड़ा प्रैक्टिस करिएगा क्योंकि ये काफ़ी अच्छा आपके लिए जो है बहुत सही रहेगा यार। एक बार प्रैक्टिस करके देखिएगा, ऐसे आप प्रैक्टिस करते रहेंगे तो एक दिन आपको परफेक्ट हो जाएंगे इस पेंट वर्क में। और देखिए तो यहाँ पे जो है पूरी तरीके से हमने जितनी हमें मैक्सिमम रेफरेंस थी मैंने ले लिया है और पेंट वर्क किया है। अभी नेक्स्ट स्टेप क्या आता है, इन वायर्स को हमें यहाँ से रिमूव करना है। दो पार्ट में कर सकते हैं, एक तो हम इनका रेफरेंस लेके क्लीन कर सकते हैं या सेम पार्ट को हम किसी फ्रेम से रेफरेंस ले लें और क्लीन कर लें। जैसे इस फ्रेम पे मुझे देखिए ये वायर्स पूरी तरीके से थोड़ा सा विजुअल नहीं है, यहाँ से मैं इसके लिए रेफरेंस ले सकता हूँ। फ्रेम नंबर मेरा कौन सा होने वाला है, 25। तो यहाँ पे देखिए वैल्यू पुट कर दिए, 25 की वैल्यू हम डाल देते हैं और मैं यहाँ से अभी इसको रीसेट कर दे रहा हूँ। ओके, अभी कैप्स लॉक ऑन ऑफ करके भी देख सकते हैं, इसको मैच करवा लें अपने अकॉर्डिंग। देखिए ये हमने मैच कर लिया है, तो अभी इसको साइज को छोटा करता हूँ, इसका पेंट वर्क मैं कर देता हूँ। देखिए ऐसा कुछ मैंने एक वायर पेंट कर लिया, बट जो, जो मैंने देखा है इस शॉट को सही से, तो यहाँ पे हमें क्या करना है, रेफरेंस लेके मैं पेंट नहीं करने वाला हूँ। ओके, रिसेट कर देता हूँ। मैं सेम फ्रेम से क्लोन करूँगा इसको। क्लोन कैसे करूँगा, क्लोन करना आपको आसानी से सही से पता है। तो अभी क्लोनिंग भी इसमें काफ़ी अच्छा वर्क करेगा क्योंकि ऑड इवन सरफेस है, तो आपको कहाँ से रेफरेंस लेना है, कहाँ पे पेंट करना है, वो काफ़ी अच्छा हो जाने वाला है। तो मैं यहाँ से ऐसा लेता हूँ, देखिए ऐसा रेफरेंस लेते हैं और ये पेंट वर्क मैं स्टार्ट कर देता हूँ ऐसा। अभी देखिए थोड़ा सा आप इसको देखें कि आप कहाँ से ले रहे हैं, परफॉर्म कैसा करना है। यहाँ से हम इसको कर देते हैं। अभी सेम रेफरेंस मैं यहाँ से लेता हूँ, इसको क्लीन कर लेता हूँ ऐसा। ओके, ऐसा कर दिया। अभी देखिए ऐसे कर लेते हैं। तो इसको आपको ऑड इवन जो सरफेस हैं वहाँ से आप ले सकते हैं रेफरेंस, कि जैसे यहाँ का रेफरेंस मैं उठा के यहाँ पे डाल सकता हूँ, लगभग मेरा कलर टोन मैच हो जाएगा। ये थोड़ा गलत हो गया है ऐसा करके। तो आपको रेफरेंस लेते लेते इसको पेंट करते रहना है थोड़ा सा, और हम करके दिखा देता हूँ आपको। ऑलरेडी अगर या सिल्वेट या फोटोशॉप आप जानते हैं तो जाहिर सी बात है क्लोन की कितनी इंपॉर्टेंस है। अगर पेंट वर्क आप परफॉर्म कर रहे हैं ये आपको पता ही होगा। तो आपको सिंपली रेफरेंस लेना है और पेंट परफॉर्म करते रहना है। ऐसा देखिए अभी देखिए यहाँ से कुछ वायर्स को मैंने यहाँ से रिमूव कर लिया है। करना सेम प्रोसेस हमें बार बार फॉलो, सेम ही प्रोसेस हमें फॉलो करते रहना है पेंट वर्क परफॉर्म करने के लिए।
और इस शॉट में थोड़ी सी चीज़ें और मैं बताने वाला हूँ, ट्रैकर कैसे सिलाउट से न्यूक में लेके जा सकते हैं वो सारी चीज़ें भी आपको दिखाने वाला हूँ। तो ऐसा नहीं है हर जो क्लास हमारी रहेगी कुछ ना कुछ आपको नया सीखने के लिए ज़रूर मिलेगा। ऐसा कुछ नहीं है कि आपने मैंने लास्ट क्लास बनाई सेम टू सेम ये वाली हो जाने वाली, नहीं, आपको हर क्लास में कुछ ना कुछ नई चीज़ें आपको सीखने को मिल जाएंगी। तो ये पेंट वर्क तो मैं कर ही रहा हूँ। तो अब मैं क्या करता हूँ, थोड़ा सा पर्टिकुलर ये वाला पार्ट है, थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड करूँगा पूरे शॉट को, कैसे पेंट करना है वो आपको फास्ट फॉरवर्ड मोड में समझ में आ जाएगा, क्योंकि पर्टिकुलर ये करने जाऊँगा आपका भी टाइम वेस्ट होगा, तो मैं नहीं चाहता हूँ आपका टाइम वेस्ट हो, जल्दी से जल्दी कंप्लीट हो जाए। तो मैं थोड़ा सा इस वीडियो को कर देता हूँ फास्ट एंड फॉरवर्ड और उसके बाद दिखाता हूँ। ओके, तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे जो पेंट वर्क था वो हमने पूरी तरीके से यहाँ पे परफॉर्म कर लिया है। अगर यहाँ पे आप देख पाएंगे यहाँ पे मेरे पास पूरी तरीके से यहाँ वायर्स थी, यहाँ पे हमने क्लीन कर लिया है। तो इस फुटेज को अभी हमें रेंडर करके लेके जाना है। रेंडर कैसे करना है, हम सिंपली हमें एक फ्रेम ही रेंडर करना है। देखिए अपने राइट नोड यहाँ आउटपुट में आए, आउटपुट में आने के बाद आपको इसको डिसाइड करना है, डिसाइड सॉरी यहाँ पे आ जाए तो हमारा जेपीजी फॉर्मेट है, तो हम रेंडर जो है इसको जेपीजी फॉर्मेट में ही करने वाले हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना है, अपने आउटपुट नोड को क्लिक करना है, यहाँ पे आपको पेस्ट कर देना है जेपीजी, ओके। और इसके बाद इसका पाथ आपको दे देना है। देखिए अब ये देखिए मैं पाथ दे देता हूँ लगभग, यहाँ पे स्टिल्स करके मैंने बनाया हुआ है, तो यहाँ पे हम कर देते हैं कंट्रोल we, और यहाँ पे आप नंबर दे दीजिए, तो 27 नंबर की फ्रेम की प्लेट है, हम 27 डाल देते हैं और सेव कर देते हैं। यहाँ पे अल्फा के ऑप्शन को ऑन कर लीजिए। इतना होने के बाद जस्ट आपको क्लिक करना है इन रेंडर, रेंडर पे आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है करंट फ्रेम, एक ही फ्रेम हम रेंडर कर रहे हैं, यहाँ पे क्लिक कर देना है रेंडर पे। देखिए रेंडर पे मैंने क्लिक कर दिया है और अभी चल के हम फोल्डर चेक कर लेते हैं। तो अभी मैं फोल्डर में यहाँ पे आ गया हूँ, देखिए ऐसा कुछ मिल रहा है, तो इसको मैं लेके आ जाता हूँ अपने न्यूक में। अभी देखिए ये मेरी ओरिजिनल फुटेज है, मैं थोड़ा साइड में ले लेता हूँ और इसको हम थोड़ा सा आपको दिखाने के लिए मैंने ऐसा किया था, सेट कर लेते हैं ऐसा। तो ये देखिए ये मेरी ओरिजिनल फुटेज हो गई, ये मेरा पेंट वर्क हो गया। तो इसमें से वापस आ जाते हैं। अभी देखिए कंपेयर करके आपको देखना है, ऐसा दिख रहा है। अभी 27 फ्रेम पे आ जाए ऐसा करके, तो इसका साइज जाहिर सी बात है हमने इंक्रीज किया था इसलिए इंक्रीज दिख रहा है, ओके। तो इसको थोड़ा सा आप रिफॉर्मेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं रिफॉर्मेट क्लिक कर, जैसे आप रिफॉर्मेट क्लिक करेंगे ये बराबर साइज टू साइज आपका मैच हो जाएगा। तो ब्लैक आउटसाइड करना है और प्रिसाइज बाउंडिंग बॉक्स। तो यहाँ तक मेरी प्लेट है, ऐसा ही मुझे पता चल रहा। तो एक चीज़ की और हमें यहाँ पे ज़रूरत है, ज़रूरत किस चीज़ की है कि हमें इसका ट्रैक चाहिए रहेगा। अब ट्रैक मैं न्यूक के अंदर भी कर सकता हूँ, लेकिन मैं आपको आज दिखाने वाला हूँ सिल्वेट के अंदर कैसे आप ट्रैक कर सकते हैं, ओके।
तो मैं चलता हूँ सिलुएट में और वहाँ से ट्रैक कैसे लेके आना है वो चीज़ें मैं आपको दिखाता हूँ। ओके, तो वापस से मैं आ गया हूँ अपने न्यूक के अंदर, जैसा कि आप देख पाएंगे। तो ये मेरी न्यूक की फाइल होने वाली। यहाँ से हम क्या करने वाले हैं, यहाँ से हम क्या करेंगे, ट्रैक निकाल के ले जाने वाले हैं। तो अभी क्या है, एक चीज़ यहाँ पे देखो, हमने यहाँ पे प्लेट एक्सटेंड करी हुई थी, तो मे बी हमारा जो ट्रैक है कुछ इफेक्ट ना हो, इसलिए मैं क्या करता हूँ, एक चीज़ और आपको नई चीज़ दिखा देता हूँ। आपको क्या करना है, एक नया सेशन क्रिएट करना है। सेशन आप ही देखिए, यहाँ पे हमारे पास एक पेंट का सेशन है, तो हम एक और सेशन क्रिएट करेंगे। तो हमें क्या करना है, सेशन में जाना है। यहाँ पे आपको यहाँ पे कर देना है न्यू सेशन। न्यू सेशन में देखिए जो वैल्यू थी यहाँ पे 2024 और 578 की वैल्यू हमें मिल गई है। तो अभी मुझे क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे न्यू सेशन का आप कुछ नाम दे सकते हैं। यहाँ पे अलग-अलग ऑप्शन भी हैं जो आप देख सकते हैं, रोटो, रोटो पेंट, कंपोजिट कुछ भी कर सकते हैं या नन भी कर सकते हैं। तो इसका सेशन को मैं यहाँ पे सिंपली क्या करता हूँ, <clears throat> यहाँ से हम नन कर देता हूँ अभी के लिए, और यहाँ पे न्यू सेशन को हम कुछ कर देते हैं 001 के नाम से मैं यहाँ पे क्रिएट कर देता हूँ, देन ओके प्रेस कर देता हूँ। देखिए जैसे ही मैंने नया सेशन क्रिएट किया, मेरा ऐसा कुछ एक आउटपुट यहाँ पे नजर आ रहा है। अगर हाँ आप पुराने सेशन पे जाना चाहते हैं कोई टेंशन नहीं है, आप यहाँ पे पेंट का जो सेशन है यहाँ पे आ सकते हैं, यहाँ पे आ सकते हैं जो लेटेस्ट मेरा सेशन है। तो आप नए एक ही सिलाउट के अंदर कई सारे सेशन क्रिएट करके भी काम कर सकते हैं, तो ऐसा कुछ आपको मिल जाने वाला है। अब इस सेशन में हम देखने वाले हैं ट्रैकर को। ट्रैकर को क्या करना है, यहाँ से देखिए ट्रांसफॉर्म में आना है और यहाँ पे एक मिलता है नोड कॉल्ड ट्रैकर। ट्रैकर को अपने नोड से कनेक्ट कर देना है। अभी देखिए हमें दो पॉइंट ट्रैक यहाँ से ऑलमोस्ट में करने वाला हूँ, तो यहाँ से आपको एक लेयर क्रिएट कर देनी है। इस लेयर के अंदर ही मोस्टली हम ट्रैक करने वाले हैं। कैसे करेंगे, देखिए अभी मैं कुछ पॉइंट्स लेता हूँ जो मुझे ट्रैक में पूरे फ्रेम्स मिल रहे हैं। तो मुझे अराउंड हम्म, हम्म, तो नियर बाय मुझे ये वाला एक पॉइंट मिल रहा, तो इस पॉइंट को मैं लेके ट्रैक करने वाला हूँ। कैसे करना है, यहाँ से आप सिंपली क्रिएट कर सकते हैं। कहाँ पे, यहाँ से क्रिएट में क्लिक करना है। क्रिएट में क्लिक करने के बाद अपने ट्रैकर पॉइंट्स को सेलेक्ट करके रख सकते हैं जहां जिस पॉइंट पे भी आप रखना चाहें। ओके, तो यहाँ से क्रिएट करना है। उसके बाद हम यहाँ पे आ जाते हैं, बैकवर्ड कर देते हैं। देखिए ट्रैक कितना फास्ट होता है, इसीलिए मुझे सिलाउट का ट्रैक काफ़ी बेस्ट लगता है, बहुत ही फास्ट होता है। यहीं न्यू के अंदर करने जाता थोड़ा सा यहाँ पे टाइम लग जाता। अभी दूसरा पॉइंट लेना है, अराउंड दूसरे पॉइंट के लिए फर्स्ट फ्रेम पे आ जाएं। कौन सा, देखिए ये वाले पॉइंट्स लगभग मुझे नजर आ रहे हैं, तो यहाँ पे इन वाले पॉइंट्स को ढूंढ लेंगे, ये वाले अराउंड पॉइंट्स हैं। तो एक चीज़ अभी हमने क्या किया था, यहाँ से ट्रैक किया, उसके अलावा आप ऑल्ट प्रेस करें, उसके साथ में आपको क्लिक करना है जहाँ पे आपको रिक्वायरमेंट है। इसके साइज को इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हैं। वापस से सिंपली यहाँ पे क्लिक कर देना है और देखिए ये हमारे टू पॉइंट्स ट्रैक पूरी तरीके से यहाँ पे निकल के आ गए। इन दोनों को लेयर के अंदर आप डाल दें और अभी हमें सेलेक्ट कर लेना है पूरे के पूरे लेयर को। हम्म, अभी हमें क्या एक्सपोर्ट के, सॉरी, हमें ट्रैक इन ट्रैकर को सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे एक्सपोर्ट का ऑप्शन होता है, तो यहाँ पे क्लिक कर देना है। एक्सपोर्ट में क्लिक करने के बाद देखिए कुछ ट्रैकर मैंने यहाँ पे निकाले हुए थे, अभी ट्रैकर जीरो वन था, हम ट्रैकर जीरो टू कर देते हैं और इसको कर देते हैं सेव।
और यहाँ पे आपको एस प्रेस कर लेना है, ओके, क्योंकि हम मल्टीपल ट्रैक यहाँ पे कर रहे हैं तो एस प्रेस कर देते हैं। ओके, तो यहाँ पे हमने जीरो टू नाम से ट्रैकर निकाला था, इसको लेके आना है और इसको कहाँ पे लाना है, अपनी न्यू फाइल में ले आए। हमने न्यू फाइल में यहाँ पे ले आए हैं। तो वापस हमें क्या करना है, डबल क्लिक करना है अपने ट्रैकर पे। तो ये मुझे दो ट्रैकर यहाँ पे मिल गए हैं। अभी आपको क्या करना है, दूसरी चीज़ यहाँ पे देखिए इनके ट्रांसलेशन, रोटेशन और स्केलिंग को ऑन कर लेना है। कहाँ पे, यहाँ पे ट्रांसफॉर्म में आ जाना है। प्लेट मेरी 27 नंबर की प्लेट है, तो यहाँ पे मुझे क्या करना है, set to this frame and match move कर लेना। देखिए इतना सा मुझे सेटिंग करना पड़ेगा। वापस से आ जाते हैं अपनी स्क्रिप्ट में, ये मेरी ओरिजिनल फुटेज है, ये हमारी प्लेट होने वाली है। तो एक मर्ज लें, यहाँ पे ऐसा कुछ आपका एक स्क्रिप्ट तैयार होके मिल जाएगा। ओके, शिफ्ट एक्स प्रेस कर लें। अभी मुझे क्या करना है, अपने ट्रैकर को अपनी प्लेट से कनेक्ट करना है। तो मैंने अब ट्रैकर को अपनी प्लेट से कनेक्ट कर दिया, ऐसा कुछ हमने कनेक्ट कर लिया है। ओके, अभी नेक्स्ट स्टेप हमें क्या करना है, कनेक्ट करने के बाद हमें व्यू करना है, अपनी इसको रेंडर करके देखना है। अभी वापस से यार मैं ट्राई करूंगा कि एक रिफॉर्मेट यहाँ पे यूज कर लें आप। देखिए रिफॉर्मेट यूज करने का क्या रीजन था, देखिए बाउंडिंग बॉक्स का साइज काफ़ी बड़ा दिख रहा है, तो इसको हम वापस से सही साइज में लाने के लिए रिफॉर्मेट कर रहे हैं। ओके, तो ये देखिए हमारा कुछ इस तरीके का आ गया है। अभी प्ले करके एक चीज़ देख लें, देखिए मेरी फुटेज जो है यहाँ से पूरी तरीके से ट्रैक होके आ गई है। ओके, तो अभी एक चीज़ और मुझे क्या करनी है, देखिए देखिए एक चीज़ और है, न्यूक के बारे में ऑलरेडी कई सारी हमने क्लासेस की थी, इसलिए मैं न्यूक का जो पार्ट रहता है उसमें बहुत ज़्यादा डीप डाउन में नहीं जाता हूँ, लेकिन ये वाले जो पार्ट है ना, इसकी प्रोजेक्ट सेटिंग यार आप कंपलसरी कर लें, यस प्रेस करना है यहाँ पे ये और ये वैल्यू मैच करवा लें, उसके बाद ही आप काम करें। देखिए अभी सीन क्या है, वापस से मैंने इनको रिमूव किया था, ये कैरेक्टर मुझे वापस से यहाँ पे लेके आने पड़ेंगे और इस कैरेक्टर के लिए हमें करना पड़ेगा रोटो। अब देखिए कि लास्ट वीडियो मैंने क्रिएट करा हुआ था जिसमें मुझे लोगों ने बोला कि मैं रोटो करके भी दिखाऊं, तो नहीं भाई, रोटो करके यहाँ पे नहीं दिखा सकते हैं। ऑलरेडी रोटो के बहुत सारे ट्यूटोरियल हमने क्रिएट किए हैं, सिलाउट के किए हैं, न्यूक के अंदर किए हैं, वहाँ जाके आप चेक करें। अगर आपको नहीं मिलता मुझे कमेंट करिए, मैं वहाँ पे जो वीडियो का लिंक रहेगा वो देख दे दूंगा कि रोटो कैसे करना है। तो ये मेरे पास कुछ ऐसे रोटोज हैं जो मैंने क्रिएट कर रखे हैं। तो अभी मुझे रोटोज को कट कर लेना है अपनी ओरिजिनल फुटेज से, तो इसके लिए आपको एक मर्ज लेना है, बी प्रेस करना है और यहाँ पे अभी कर देना है, थोड़ा सा अपने अकॉर्डिंग इसको सेट कर लें। और इस वाले मर्ज को हमें एक कर देना है, इन कर देना है। डबल क्लिक करें, आपको ले लेना है एक इन। तो अभी देखिए ये मेरा यहाँ से दोनों कैरेक्टर कट होके आ गए हैं। एक मर्ज लें, यहाँ से इनको कनेक्ट कर दें आपस में। वन प्रेस करते हैं, देन हम टू प्रेस करते हैं। अभी एक चीज़ देखिए, बहुत सब कुछ सही है, लेकिन ये कैरेक्टर की जो एजेस हैं बहुत शार्प दिख रही हैं और इसमें एक मोशन ब्लर भी है जो कि मैच नहीं हो रहा। तो इसके लिए आपको करना है अपने रोटो में जाना है, रोटो सारे रोटोज को यहाँ पे सेलेक्ट करना है, देखिए ऐसा, और यहाँ जो मोशन का ओपन है, वो ऑप्शन है, उसे ग्लोबल कर देना है। जैसे ही देखिए आप ग्लोबल करते हैं, आपका मोशन पूरी तरीके से मैच हो जाएगा। और उसके साथ में क्या करना है, एक ब्लर लेना है और इसकी वैल्यू को दो वैल्यू या तीन वैल्यू के अराउंड कर देना है। देखिए अभी मैं आपको ये शॉर्ट प्ले करके दिखाता हूँ। देखिए जो मेरा शॉर्ट था ऐसा कुछ बन के आ गया। इसमें थोड़ी सी कमियां हैं। कमियां क्या हैं, चलिए यहाँ पे ओरिजिनल शॉर्ट को हम प्ले करके देख लेते हैं। फर्स्ट फ्रेम पे आते हैं, इसमें बहुत सारा यहाँ पे मोशन मिलता है। यहीं आउटपुट की नज़र डालें तो यहाँ से मोशन नहीं मिलता। तो मोशन ब्लर कैसे ऐड करेंगे वो भी दिखाने वाला हूँ। तो आपको क्या लेना है, एक यहाँ से मोशन ब्लर टू नोड लेना है। ओके, तो इसको अपने यहाँ पे कनेक्ट कर दें मोशन ब्लर टू नोड को, और इसमें देखिए एक ट्रांसफॉर्म का ऑप्शन मिलता है। ओके, तो इसी ट्रैकर को कॉपी पेस्ट करके ट्रांसफॉर्म टू डी ट्रांसफॉर्म भी कर सकते हैं। यहाँ पे ले लें, कोई इशू नहीं है, ये ट्रैकर भी आपका काम होने वाला है। इसके साथ में आपको लेना है एक वेक्टर ब्लर नोड। देखिए वेक्टर ब्लर नोड ले लें, ऐसा कुछ आपको एक वेक्टर ब्लर मिल जाएगा। लेकिन जो यहाँ पे इंफॉर्मेशन है बहुत सारी मिल जाती है और ये वाला नोड थोड़ा हैवी है, तो इस वैल्यू को कॉपी करें और यहाँ पे अपने नोड ग्राफ में आके पेस्ट कर दें। ओके, तो ये दूसरा मोशन ब्लर हमें वेक्टर ब्लर सॉरी मिल जाएगा। इसको यहाँ से कनेक्ट कर दें। अभी यहाँ पे मोशन कर लेना है। जैसे ही हमने मोशन किया, ऑन ऑफ करके दिखा देता हूं, आपको दिख रहा है ये इंफॉर्मेशन। ऐसी एक इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिल जाने वाली है। ओके, ऐसी कुछ इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। अब देखिए यहाँ पे ये बीजी यहाँ पे नहीं आ रहा, तो इसको क्या कर सकते हैं, हम थोड़ा सा कट कर सकते हैं। कट कैसे कर सकते हैं, जितनी प्लेट की रिक्वायरमेंट है हम उतनी ही प्लेट लेंगे। एक वापस से रोटो नोड लेते हैं और इसको क्रिएट कर लेते हैं इसको अकॉर्डिंग। आप रफ भी थोड़ा सा कर सकते हैं। देखिए ऐसा मैंने कुछ कर लिया है। ओके, रोटो कंप्लीट होने के बाद आपको एक नोड लेना है कॉपी, यहाँ से आप कॉपी कर लें, सॉरी यहाँ से आपको लेना है कॉपी, देन आपको एक नोड लेना पड़ेगा प्रीमेल्ट। तो यहाँ से हमने कॉपी और प्रीमेल्ट नोड लिया है, तो ए पाइप को आप रोटो में कनेक्ट कर दें, बी को यहाँ से कनेक्ट कर दें और इसको व्यू करके देख लें। देखिए व्यू करने पे ये यहाँ से चेंजेस नहीं हो रहा। कई बार क्या होता है इसमें प्रॉब्लम्स क्रिएट होती है, तो यहाँ पे जो क्लिप टू फॉर्मेट है यहाँ से आपको नो क्लिप कर देना। जैसे ही नो क्लिप करेंगे ये वाला ऑप्शन आपका सॉल्व होके आ जाएगा। उसके बाद रिफॉर्मेट को यहाँ से आप कनेक्ट कर लें। तो हमने यहाँ से रिफॉर्मेट को कनेक्ट कर लिया है। वापस से आ जाते हैं अपने आउटपुट में, एक बार वन प्रेस करते हैं, यहाँ से टू प्रेस करते हैं। तो देखिए जाहिर सी बात है ये वाला जो आउटपुट है यहाँ से हमें पूरी तरीके से मिल गया है। देखिए अभी कुछ कमियां हैं इसमें, उन कमियों के मैं आपको बता देता हूं। देखिए अभी क्या करना है, देखिए यहाँ से हमें यहाँ से इसको निकालना है, बट आज का ट्यूटोरियल बेस्ड था कि एक्सटेंडेड प्लेट कैसे क्रिएट कर सकते हैं, सिलाउट से कैसे ट्रैक लेके न्यूक में आ सकते हैं, वो सारी चीज़ें हमें देखनी थी, इसलिए मैं इस पर्टिकुलर पार्ट को नहीं बता रहा हूँ। तो ऐसा आप कुछ कर सकते हैं। अगर ए बी भी करेंगे थोड़ा सा प्रॉब्लम इसमें ये है कि हमारा ए बी नहीं मैच है, तो इसके लिए आप कॉर्नर पिन का यूज कर सकते हैं। ऑलरेडी कॉर्नर पिन के बारे में कई सारे ट्यूटोरियल बनाए हैं, वहाँ भी आप जाके देख सकते हैं। थोड़ा ग्रिड वॉप का भी यूज कर सकते हैं।
ग्रिड वॉप या कॉर्नर पिन का यूज करेंगे, प्रॉपर मैच हो जाने वाला है आपका। बट इस ट्यूटोरियल में हम ये भी नहीं कवर करेंगे। और हाँ, आपको लगता है कि ग्रिड वॉप कैसे करना है, कॉर्नर पिन कैसे करना है, आपको नहीं समझ में आ रहा है कौन सा वीडियो कहाँ पे है, तो आप कमेंट करिएगा, उसका जो शॉर्ट जो वीडियो रहेगा उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप प्रॉपर समझ सकते हैं कैसे ग्रिड वॉप या कॉर्नर पिन आपको यूज करना है। तो आज के इस वीडियो को मैं यहीं ख़त्म कर रहा हूँ। आई होप कि इस वीडियो में आपने बहुत कुछ लर्न किया होगा, कैसे आपको एक्सटेंडेड क्लीन प्लेट क्रिएट करनी है, कैसे आप सिल्वेट से ट्रैक न्यूक के अंदर लेके आ सकते हैं और ऐसा कुछ काम कर सकते हैं, एक छोटा सा स्क्रिप्ट ऐसा क्रिएट कर सकते हैं और आउटपुट को लेके आ सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे अपने नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, सी यू, ख्याल रखिए अपना।